कि अच्छी काल एवरीबडी की हाल चाल आई होप सब अच्छे होंगे मजे में होंगे तो आज का दिन बुद्धा बेश्च में गुजरना है और कुछ काम था राइसर्स का और कुछ समान मजा लेना था तो बड़ी मुश्किल से आज मोका मिला है तो मैंने चुछा आपको भ तो बने रही है मेरे साथ इस वीडियो में और ड्राइविंग लाइसंस के बारे में थोड़ी सी अपनेट थी तो वह आपको बताता हूं तो बने रही है मेरे साथ मुद्धा बैस का ट्रांस्पोर्ट सिस्टम काभी अच्छा है लो जी बुद्धा बैस्ट नूगाती बहुत अच्छा स्टेशन है एक बुद्धा बैस्ट का में स्टेशन यहां से कहीं पर भी जा सकते हैं अच्छा बैस्ट एवर्बडी की हाल चाल पोर्स नौश अब ठीक है मैं अभी तक त्राइब अच्छे ओंगे मजह में होंगे तो आज की लोडिंग फिर से चलू है जर्मनी के लिए तो कल बुद्धा पेस्ट में जर्हा दे निकाला था और कुछ काम था ड्राइविंग लाइसंस का तो उसके बारे में भी जो अपडेट है वो आपको बताऊंगा तो बने दीए पर साथ इस वीडियो में तो अभी जैसे आप देख सकते हैं मैंने आए दोनों साइड से जह काटे इस खोले हैं ठीक है तो यह एक आत्यों साइड कारों ऑलीजागें in के सीजन में तो जैसे समर सीजन था पहले तो बहुत से टूरिस्ट आते हैं इतर और यह बहुत अच्छी जगा यह बैला टॉन यूरोप की सबसे बड़ी लेक है कि तो कंटिन्यू करते हैं अपनी लोडिंग देखते हैं तो बने रही है इस साथ वीडियो में कि दोनों साइड से खोले हैं और यह स्ट्रैप्स पूरे के पूरे रेडी करके रखने पड़ेंगे आठ से दस प्रैप्स चाहिए कि लोडिंग शुरू हो चुकी है कि इस तरह के पार्ट है जो लोड हो रहे हैं कि ट्रैक्टर पार्ट कि इसको पूरा स्ट्रैप्स जो रसी हैं डालनी पड़ेंगी पूरी कि देखिए यह बड़े बड़े हैं ट्रैक्टर पार्ट ऐसा भी कभी कभी लोड करना पड़ता है तो यह देखिए बाई साब गाड़ी तो अपनी हो चुकी है लोड और कितरना खतरनाक सा माल है आज गाड़ी में और स्ट्रैप्स देखो कितने डाले हैं एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नों दस ग्यारां बारां तेरा चोदां और दो इदर है शोलां तो शोलां जो श्ट्रैप डाली है बेल्टें तो आप देख सकते हैं कभी कभी ऐसा माल भी लोड करना पड़ता है तो बहुत ही द्यान से से क्योर करके फिर लेकर जाना होता तो झालते निकलते हैं लोड करके को पर फिस करते हैं बाणे झाल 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 तो भाईयो आज की शिफ्ट इधरी अपनी खत्म होती है जर्मनी में और यहां से जो मेरे डेस्टिनिशन है वन हंडर्ड थर्टी किलोमेटर के असपास है तो दो गंटे का जो सफर है वो अभी मंडे को कवर करना है क्योंकि मंडे ही अनलोडिंग है तो वीकेंड की जो ब्रे तो जो मेंडेटरी है एक वीक 45 करता हूं मैं और नेक्ट वीक नेक्स वीकेंड 24 आवर्स तो ऐसे यह सिस्टम चलता है इदर योर्प का तो अभी जो मोसम है पूरा ठंडा हो चुका है अभी भी आपको थोड़ा सा दिखाता हूं बाहर यह देखिए यह स्नो है अल्रेडी चुकी है और अभी भी थोड़ी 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 करके गिर रही एस नू पदा नहीं कैमरे में नजर आ रहा है लेकिन अभी गिर रही है और तो अभी दुपहर का टाइम है अ रात को पूरा चांस है यह स्नो बढ़ जाएगी और तो आप सोच रहे होंगे कि मैं बुदाबैस गया था और लाइसंस के बारे में कुछ बात की थी तो हम आपको बताना चाहूंगा ट्राइविंग लाइसेंस का कुछ काम था मेरे को तो मैं आझ बुद्धापैस में, तो वहां पे पूचन पूच्छा है उन्हुने आईडीपी के बारे में, ठीक है? जो आईडीपी है वो AAA мांग़तेगै थीक है? आज से 6 मीने पहले जब मैं गया था लाइजन्स का प्रोसेस करने के लिए उस टाइम पर नहीं बोला था लेकिन अभी कोई भी उनके बास जाएगा इंडिया से खास करके तो वो बुकलेट वाडा आईडी पी मांगते हैं तो मैंने उनको बोला कि मेरे पास तो नहीं है मेरे पास तो एफ और वाला है क्योंकि मेरा जो परसीजर था वो पहले से चल रहा था तो शायद इसकी वज़ा से उन्होंने मेरे को शूट दी जा कुछ ऐसा किया लेकिन मुझे लगता है कि जो नए लोग आ रहे हैं इदर जो नए लोग आएंगे तो अगर उनको लाइसंस चेंज करवाना होगा इदर हंगरी में तो बुकलेट वाला ही आईडी पी एक्सेप्ट होगा तो ये कुछ बाईयोंने मेरे से पूछा था तो उस टाइम पे मेरे को आईडिया नहीं था लेकिन अभी मेरे को कंफर्म हो गया है क्योंकि मैं खुद जाके आए हूँ वहाँ पे तो इसका मतलब ये है कि जो बुकलेट वाला आईडी पी है वो आपको बनवाना पड़ेगा तो पंजाब में तो फिल आल तो बन नहीं रहा तो बाकी स्टेटों का मुझे पता नहीं है कुछ लोग बोलते हैं डेली में बनता है उदर मुंबई में भी बनता है लेकिन पंजाब में तो फिल आल नहीं बन रहा ठीक है अगर इसके बारे में किसी को कुछ जान करी हो तो तो आप कमेंट में जुरू बताना तांकि जो दूसरे अपने बाई हैं उनकी हेलप हो सके ठीक है दोस्तो तो आज की वीडियो में इतना ही तो मिलते हैं बहुत जल नहीं वीडियो में तब तक अपना ख्यार रखिए